सभी सामान्य शिक्षक साथियों को नमस्कार। सामान्य साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NILP कार्यक्रम अर्थात New India Literacy Programme, navbharatsakshartakarykram क्या है, साथ ही इस कार्यक्रम का पूरा फ्रेमवर्क क्या है, इस फ्रेमवर्क को जानेंगे। निरीक्षर कौन होते हैं, उनकी आयु क्या होगी, और जो निरीक्षर अर्थात जो गैर साक्षर असाक्षर की बात की जा रही है को पढ़ाने का काम अर्थात साक्षर बनाने का काम कौन करेंगे, किसी को असाक्षर या निरीक्षर किस आधार पर माना जाएगा, जो वॉलंटियर टीचर होंगे, जो स्वयंसेवक अर्थात जो VT होंगे वे कौन होंगे, और वॉलंटियर टीचर को इन VT को मानदेय मिलेगा या नहीं मिलेगा, VT और Learner का चिन्हीकरण करने का काम, एप में एंट्री का काम अर्थात सर्वे करने का काम कौन करेगा, क्या सर्वे सभी घरों का किया जाएगा या कुछ ही घरों का किया जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को उत्तर अभी इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे। साथियों, एक लाइव डेमो भी हम इसमें देखेंगे कि हमारे जो प्रधानाध्यापक अर्थात हेड टीचर हैं स्कूल के, वे अपने शिक्षक साथियों को सर्वेयर बनाएंगे तो कैसे सर्वेयर बनाएंगे और किन्हें किन्हें सर्वेयर वे बना सकते हैं। इसके साथ ही साथियों, एक लाइव डेमो और करके हम देखेंगे कि जो हमारे सर्वेयर हैं जिनको सर्वे करना होगा, वे उन निरीक्षर को अर्थात उन Learner को और VT का चिन्हीकरण करने के पश्चात एप में एंट्री कैसे करेंगे और मोबाइल पर आपस में उन VT को Learner के साथ कैसे टैग करेंगे, यदि कोई एंट्री गलत हो जाती है तो उसका क्या समाधान हो सकता है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे और इंटरनेट की आवश्यकता कब पड़ेगी इस पर भी बात होगी साथियों। तो एक ये पूरा हम लाइव डेमो देखेंगे और अंत में इस एप में जो भी विभिन्न समस्याएं रहेंगी उनका समाधान इसमें हम रखने का प्रयास करेंगे साथियों। एक बात और साथियों कि वीडियो अपलोड करने के बाद यदि मुझे ऐसा लगता है कि कोई भी बिंदु छूट गया है तो मेरा निवेदन है साथियों कि आप इस कमेंट बॉक्स का मेरा पहला मैसेज जरूर पढ़ लेना, उसमें मैं प्रयास करता हूं कि उस परिवर्तन को, संशोधन को मैं लिख देता हूं। तो साथियों चलिए प्रारंभ करते हैं। इसमें जो पहला पार्ट है उस पहले पार्ट के सभी प्रश्नों को उनका उत्तर लेने का हम प्रयास करते हैं। ठीक साथियों, सबसे पहले बात कर लेते हैं NILP कार्यक्रम की। देखिए, New India Literacy Programme अर्थात नव भारत साक्षरता कार्यक्रम, इसके अंतर्गत क्या होना कि पंद्रह वर्ष या तो पंद्रह वर्ष या पंद्रह वर्ष से ऊपर के जो भी निरक्षर हैं, जिनको गैर साक्षर कहते हैं या असाक्षर कहते हैं, उनको चिन्हित करना और चिन्हित करने के बाद उनको साक्षर बनाने का कार्य किया जाना। वित्तीय सत्र 2022 से लेकर के 27 तक इस कार्यक्रम के संचालन की योजना है। इन असाक्षर को हम, ध्यान देने की बात है, इन साक्षर, इन असाक्षर को, इन गैर साक्षरों को हम Learner कहेंगे। क्या कहेंगे? Learner. ये याद रखने की बात है कि एप में इन्हें Learner कहेंगे, ये सीखेंगे तथा इन्हें पढ़ाने का जो काम करेंगे उन्हें हम वॉलंटियर टीचर अर्थात स्वयंसेवक कहेंगे, अर्थात VT कहेंगे। तो दो चीज़ें हो गई साथियों, एक तो Learner और दूसरा VT। ये जो स्वयंसेवक होंगे इन्हें किसी भी प्रकार का साथियों कोई भी मानदेय दे नहीं होगा। ठीक, ये स्वैच्छिक है योजना। तो अब जान लेते हैं कि Learner अर्थात जो असाक्षर हैं वे कौन होंगे। तो साथियों पंद्रह या पंद्रह साल से अधिक के ऐसे नागरिक जिन्हें भाषा को समझ के साथ पढ़ना नहीं आता है, जो अपने विचारों को लिखकर व्यक्त नहीं कर पाते हैं, साथ ही गणित की जो संक्रियाएं हैं उनका प्रयोग अपने दैनिक जीवन में नहीं कर पा रहे हैं, हम उन्हें क्या कहेंगे? गैर साक्षर। ठीक है, तो ये हो गया, उनका चिन्हीकरण हमें करना है। और साथियों अब बात कर लेते हैं देखिए वॉलंटियर टीचर की कि VT कौन होंगे। तो देखिए VT अर्थात वॉलंटियर टीचर कौन होंगे, स्वयंसेवक कौन होंगे, जो कक्षा पाँच है, ध्यान देने की बात है, कक्षा पाँच और उससे ऊपर के स्कूली छात्र जो अपने ही परिवार के गैर साक्षर सदस्यों को साक्षर करेंगे वे वॉलंटियर होंगे। इनके अलावा पंचायती राज संस्थाओं, आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों, आशा कार्यकर्ताओं से वॉलंटियर के रूप में सहायता प्राप्त की जाएगी। और इसके साथ साथ आप देखेंगे जो एनएसएस हैं, स्काउट गाइड हैं, जो एनसीसी के स्वयंसेवक हैं, वे भी इस कार्यक्रम में साथियों भाग लेंगे। इसके साथ ही विद्यांजलि पोर्टल है, उसके माध्यम से भी जो परोपकारी और सीएसआर संगठन है उनकी भी भागीदारी इसमें की जाएगी। अब साथियों हमने जान लिया है कि जो Learner है और जो VT है उसके बारे में हमने जान लिया कि Learner कौन होंगे, VT कौन होंगे। अब बात कर लेते हैं कि इनका जो चिन्हीकरण है, सर्वे के बाद इनका चिन्हीकरण, इनकी ऐप में एंट्री, ये प्रक्रिया किस प्रकार से संचालित की जानी है। तो साथियों पूरा का पूरा एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म तैयार किया गया है। किस प्रकार से है कि जो हमारा राज्य है, स्टेट से यूज़र आईडी देखिए डिस्ट्रिक्ट की बन गई है, डिस्ट्रिक्ट से ब्लॉक की बन गई है, और ये जो यूज़र आईडी बनाई गई है, हेड टीचर तक की जो आईडी बनाई गई है, ये सारी की सारी NILP पोर्टल पर बनाई गई है। इतना कार्य ऐप पर नहीं किया गया साथियों। तो देखिएगा डिस्ट्रिक्ट से यूज़र आईडी बन गई है ब्लॉक की साथियों, और ब्लॉक से यूज़र आईडी बन गई है किसकी, क्लस्टर की। क्लस्टर मतलब न्याय पंचायत की। न्याय पंचायत में एक व्यक्ति की यूज़र आईडी बन गई है जिसको हमने क्लस्टर यूज़र कहा है। उस क्लस्टर यूज़र के द्वारा अपनी न्याय पंचायत में जितने भी हेड टीचर हैं उन हेड टीचर को, जितने भी स्कूल के हेड टीचर हैं उन हेड टीचर को स्कूल यूज़र बना दिया गया है। और हमारे हेड टीचर के मोबाइल पर उनका जो पासवर्ड है वो उनको प्राप्त हो चुका है। ठीक है साथियों, अब करना क्या था, जो हमारे हेड टीचर हैं, ये हेड टीचर अपने विद्यालय के शिक्षकों को सर्वेयर बनाएंगे। वो NILP पोर्टल पर Login करने के पश्चात अपने जो शिक्षक साथी हैं उनको स्कूल जो के जो टीचर्स हैं उनको सर्वेयर के रूप में बना देंगे। वहाँ पर किस प्रकार से बनाएंगे इसकी एक लाइव प्रोसेस मैं साथियों अभी आगे करके आपको दिखा दूंगा। तो जिस समय हमारे शिक्षक साथियों को सर्वेयर के रूप में बना दिया जाएगा, हमारे वे शिक्षक साथी ऐप को अपने मोबाइल में ऐप इंस्टॉल करेंगे। देखिए इससे पहले ऐप का कार्य नहीं हुआ, ऐप इंस्टॉल करने का काम रहेगा जो हमारे सर्वेयर है उनका। तो ये ऐप को इंस्टॉल करेंगे अपने मोबाइल में और करने के पश्चात अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से, ओटीपी के माध्यम से Login कर लेंगे। और Login के बाद देखिएगा उनका काम रहेगा कि सर्वे करना। वे सर्वे करेंगे और सर्वे करने के पश्चात अपने सेवित क्षेत्र में जो Learner है, जो गैर साक्षर हैं, उनको चिन्हीकरण करने का काम करेंगे और साथ ही जो वॉलंटियर बनने वाले हैं उनका भी चिन्हीकरण करेंगे और उसके पश्चात ऐप में उनकी एंट्री कर दी जाएगी इनके द्वारा और एंट्री करने के बाद आपस में इनको टैग कर दिया जाएगा कि भाई ये जो Learner है, ये ये जो गैर साक्षर हैं, इनको सिखाने का काम कौन करेंगे, ये वाले वॉलंटियर टीचर करेंगे। तो इन दोनों को आपस में टैग कर दिया जाएगा। ठीक है साथियों, इसके पश्चात जो VT हमारे होंगे, जो वॉलंटियर टीचर होंगे, वे Learner को साक्षर बनाने का काम करेंगे। किस प्रकार से साक्षर, तो देखिएगा ऊपर से जो डिजिटल कंटेंट भी आएंगे और ये जो वॉलंटियर टीचर है इनको डिजिटल रूप से सामग्री प्रेषित भी की जाएगी और ये जो गैर साक्षर हैं उनको डिजिटल साक्षरता, वित्तीय साक्षरता, कानूनी साक्षरता, आपदा प्रबंधन कौशल, बाल्य देखभाल और पोषण, वाणिज्य वाणिज्य कौशल, स्वास्थ्य और स्वच्छता साक्षरता और इस प्रकार के देखिएगा ये इन विषयों पर इनको साक्षर किया जाएगा और इनको जागरूक किया जाएगा। ठीक है साथियों, हमारे साथियों अब बात कर लेते हैं पार्ट टू की। हमारे NILP कार्यक्रम के अंतर्गत हमारे जो क्लस्टर यूज़र हैं उनके द्वारा अपने क्लस्टर के प्रत्येक विद्यालय के प्रधानाध्यापक महोदय को स्कूल यूज़र के रूप में असाइन कर दिया गया है। अब हमारे प्रधानाध्यापक अर्थात हेड टीचर का जो कार्य है वो ये रहेगा कि अपने वे विद्यालय के शिक्षक साथियों को सर्वेयर के रूप में असाइन करें। तो देखिए, देख लेते हैं किस प्रकार से हमारे प्रधानाध्यापक महोदय को अपने शिक्षक साथियों को सर्वेयर के रूप में असाइन करना होगा, इस कार्य को देख लेते हैं। सबसे पहले हमारे प्रधानाध्यापक महोदय गूगल में लिख लेंगे यहाँ पर NILP और देखिएगा यहाँ पर इस तरह से लिखा हुआ आएगा NILP portal. तो ये जो NILP portal है इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही इस पर साथियों क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमारे प्रधानाध्यापक महोदय अपना मोबाइल नंबर भरेंगे और उसके पश्चात जो उनके मोबाइल नंबर पर पासवर्ड आया था उस पासवर्ड को यहाँ पर भरेंगे और यहाँ पर लिखा I am robot, यहाँ पर साथियों उनको क्लिक करना होगा और उसके पश्चात Login करेंगे। यदि पासवर्ड के माध्यम से वे Login करना नहीं चाह रहे हैं तो ऐसी स्थिति में यहाँ जो Login बाया O T P O T P भी कर सकते हैं। अगर पासवर्ड उनको याद नहीं है तो ऐसी स्थिति में यहाँ से Login बाई ओ टी पी पर क्लिक वे कर लें। Login बाई ओ टी पी पर क्लिक करने के पश्चात आगे चलेंगे और यहाँ पर देखिएगा उनको भरना होगा मोबाइल नंबर, अपना मोबाइल नंबर भरेंगे। उसके पश्चात यहाँ पर I am not a robot पर एक जो है यहाँ पर क्लिक कर देंगे। उसके पश्चात यहाँ पर सेंड ओटीपी लिखा आएगा, इस पर साथियों सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के पश्चात छः अंकों का ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर भरने के बाद वेरीफाई ओटीपी करेंगे। ये वेरीफाई ओटीपी होने के पश्चात इस तरह से देखिएगा हमारे प्रधानाध्यापक जो हैं NILP portal में एंट्री हो जाएंगे। यहाँ पर एक ऑप्शन प्रदर्शित होगा ऐड यूज़र, इस ऐड यूज़र पर उन्हें क्लिक करना होगा। जैसे ही ऐड यूज़र पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर वे अपने विद्यालय के जिस भी शिक्षक को सर्वेयर के रूप में बनाना चाह रहे हैं उसकी पर्सनल डिटेल उनको यहाँ भरनी होगी। उनका नाम इंग्लिश कैपिटल में यहाँ भरिएगा, मोबाइल नंबर भरिएगा, ईमेल आईडी भरनी है और उसके बाद बाद उनको डेजिग्नेशन उनको भरना है। डेजिग्नेशन के रूप में टीचर यहाँ पर वे भर देंगे। उसके पश्चात देखिएगा यहाँ पर लिख रहा असाइन रोल, वे उनको क्या बनाना चाह रहे हैं, सर्वेयर। तो सर्वेयर के रूप में यहाँ पर उनको क्लिक करना होगा। कुछ इस प्रकार से देख लीजिएगा, ये यहाँ पर सब चीज़ें एंट्री हो गई हैं और डेजिग्नेशन के रूप में यहाँ टीचर जो है यहाँ से सेलेक्ट कर लिया है। उसके पश्चात यहाँ सर्वेयर के रूप पर आपने क्लिक किया। क्लिक करने के पश्चात आप देखेंगे नीचे रीजनल इन्फॉर्मेशन स्वतः ही यहाँ पर रीजनल इन्फॉर्मेशन सारी की सारी भरी हुई अपने आप ही फिलअप आ रही हैं, इनको आप देख लीजिएगा। देखने के पश्चात नीचे जो ये रीजनल इन्फॉर्मेशन है इसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहे हैं, एक कैंसिल का एक शेप का। तो इस सेव पर आप क्लिक करेंगे, जैसी सेव पर क्लिक करेंगे तुरंत ही आप देखेंगे जो सर्वेयर हैं वो असाइन हो चुके हैं और यहाँ पर इस तरह से उनका नाम प्रदर्शित होगा। यदि आप इसको इस साइड में स्लाइड करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे ईमेल आईडी और उसके पश्चात देखेंगे आप मोबाइल नंबर और मैपिंग और उसके बाद यहाँ स्टेटस और एक्शन लिखा आएगा। स्टेटस में आप देखेंगे एक्टिव लिखा आ रहा और यहाँ पर देखिएगा दो ऑप्शन और प्रदर्शित हो रहे एक्शन में, एक यहाँ पर ये पेंसिल बनी आ रही है और एक यहाँ की बनी आ रही है। इस पेंसिल पर यदि आप क्लिक करते हैं तो पेंसिल पर क्लिक करने के पश्चात आप इसमें संशोधन भी कर सकते हैं। तो साथियों इस प्रकार से जैसी आपने ये सर्वेयर बनाएंगे हमारे हेड टीचर, तुरंत ही सर्वेयर के मोबाइल नंबर पर उनका एक मैसेज जनरेट होकर के चला जाएगा कि आपको सर्वेयर के रूप में बना दिया गया है, असाइन कर दिया गया है। अब क्या कार्य रहेगा कि जो हमारे सर्वेयर हैं वो सर्वेयर अपने मोबाइल नंबर के माध्यम से अपने इस NILP app को इंस्टॉल करके उसमें मोबाइल नंबर के माध्यम से Login करेंगे और सर्वे कार्य करेंगे। इस संबंध में हम आगे जो पार्ट हमारा तीन है वीडियो का उसे देख लेते हैं साथियों। सामान्य साथियों, NILP से संबंधित पार्ट थ्री में हम बात करेंगे कि हमारे प्रधानाध्यापक महोदय ने अपने विद्यालय के सभी शिक्षकों को सर्वेयर के रूप में असाइन कर दिया गया है और उसके पश्चात जो भी सेवित क्षेत्र था, गांव था, उसको जितने भी सर्वेयर बनाए हैं उन सर्वेयर में बांट दिया है। अब हमारे सर्वेयर मोबाइल के साथ अपने सर्वे क्षेत्र में जाते हैं तो जाने के पश्चात वे Learner अर्थात जो गैर साक्षर हैं और जो VT हैं वॉलंटियर टीचर, उसका चिन्हीकरण करेंगे और उसके पश्चात मोबाइल में उनकी एंट्री कैसे करेंगे इस वीडियो में हम जानेंगे। साथ ही उन्हें मोबाइल पर आपस में टैग करने का कार्य कैसे करेंगे, यदि कोई गलत एंट्री हो गई है तो उसका भी समाधान वे कैसे करेंगे, इंटरनेट की आवश्यकता कब पड़ेगी और ऐप में फैमिली हेड डिटेल्स की क्या भूमिका है, जो फैमिली हेड डिटेल्स हैं उनको भरना जरूरी है अथवा नहीं है। इसी तरह से इसमें एक ऑप्शन आता है मार्क एज नन, तो इससे क्या तात्पर्य है साथियों, तो इस वीडियो में हम इसको जानते हैं। तो चलिए साथियों प्रारंभ करते हैं आगे। सबसे पहले जो हमारे सर्वेयर हैं वो सर्वेयर गूगल प्ले स्टोर के माध्यम से NILP app इसको डाउनलोड कर लेंगे, इंस्टॉल कर लेंगे और इंस्टॉल करने के पश्चात इस तरह का इंटरफेस उनके सामने आएगा। यहाँ फॉर सर्वे पर वे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही वे साथियों नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर भरेंगे और गेट ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर एक छः अंकों का ओटीपी आएगा, उसे भरने के पश्चात यहाँ से वे वेरीफाई कर देंगे। वेरीफाई करने के बाद इस तरह का साथियों इंटरफेस आएगा। इस इंटरफेस में उन्हें कार्य जो करना होगा वो सर्वे में करना होगा। जैसे ही इस सर्वे पर वे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिएगा ये एक डिवाइस लोकेशन के लिए मैसेज आएगा। यहाँ पर वे वाइल यूजिंग this app पर क्लिक कर देंगे। तो साथियों इतना करने के बाद एक बार देख लेते हैं कि जो इंटरफेस आया था वो इंटरफेस पर उन्हें काम कैसे करना है। तो देखिएगा इस तरह के Login करने के बाद इस तरह के इंटरफेस में तीन चीज़ें हैं। एक तो स्कूल की डिटेल, यहाँ पर आप क्लिक करिएगा, स्कूल की पूरी डिटेल को आप साथियों देख सकते हैं, इसको चेक कर लीजिएगा। इसके पश्चात यहाँ पर है सर्वे डिटेल और ये है क्विक एक्शन के चार यहाँ पर ऑप्शन जिनमें हमें काम करना होगा। देखिएगा जैसे ही हमारे सर्वेयर इस सर्वे में जाकर के Learner की और VT की एंट्री करेंगे तो जैसे जैसे वे Learner अर्थात gair sakshar की एंट्री करेंगे तो वो gair sakshar की संख्या यहाँ पर साथियों प्रदर्शित होती रहेगी और जैसे जैसे वे यहाँ पर सर्वे में VT अर्थात वॉलंटियर टीचर की एंट्री करते रहेंगे तो उनकी संख्या साथियों यहाँ पर प्रदर्शित होती रहेगी। उसके पश्चात यहाँ पर टैग वाले ऑप्शन में जाकर के, इस टैग वाले ऑप्शन में जाकर के जब इन Learner को इन VT के साथ टैग कर दिया जाएगा तो जैसे जैसे टैग करते जाएंगे साथियों तो यहाँ पर देखिएगा संख्या यहाँ पर कम होती जाएगी और वो संख्या यहाँ पर टैग्ड में बढ़ती चली जाएगी। इस तरह से साथियों ये कार्य होगा। चलिए आगे चलते साथियों। साथियों अब हमारे जो सर्वेयर हैं वो सर्वेयर अपने सर्वे क्षेत्र में जाएंगे और ये जो मोबाइल में यहाँ सर्वे आ रहा है इस पर साथियों क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद सर्वे क्षेत्र के जो परिवार है उससे पता करेंगे। देखिएगा यहाँ तीन उदाहरण मैं आपके समक्ष रख रहा हूँ। पहले परिवार से वे पता करेंगे कि भाई आपके यहाँ कोई gair sakshar है अथवा नहीं है। अब वो परिवार ये कह देता है कि हमारे यहाँ कोई भी gair sakshar नहीं है, सारे के सारे पढ़े लिखे हैं। ठीक, तो फिर आप दूसरा उनसे प्रश्न और करेंगे कि भाई आपके परिवार में से कोई वॉलंटियर टीचर बनना चाह रहा है, स्वयंसेवक बनना चाह रहा है। यदि वह परिवार मना कर देता कि हमारे यहाँ से कोई वॉलंटियर टीचर भी नहीं बनना चाह रहा, तो देखिएगा पहली कंडीशन है साथियों कि वो जो परिवार है वो सारा का सारा साक्षर है और वॉलंटियर टीचर भी नहीं बनना चाह रहा, तो आपको इस ऐप में उसका सर्वे करने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब आप दूसरे घर में चले जाएंगे। अब आपको साथियों दूसरा परिवार मिलता है, उस परिवार में आपने पता किया, उन्होंने बताया कि ठीक है हमारे यहाँ भी कोई gair sakshar नहीं है। ठीक, फिर आपने पता किया कि आप में से कोई वॉलंटियर टीचर बनना चाहता है, तो उन्होंने बताया कि हाँ जी हमारी जो बेटा है वो वॉलंटियर टीचर बनना चाहता है। ठीक, तो ऐसी स्थिति में अब आप एंट्री यहाँ पर क्या करेंगे, तो देखिएगा उनका लड़का वॉलंटियर टीचर बनना चाहता, तो उनसे पता करेंगे भाई फैमिली हेड कौन है, तो फैमिली हेड कोई भी हो सकता है, फैमिली हेड महिला पुरुष, तो जो भी फैमिली हेड है उसका नाम यहाँ पर लिख दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिएगा उसका एड्रेस लिख दीजिएगा, यहाँ पर गांव का नाम लिख दीजिएगा। यदि वोटर आईडी कार्ड है तो हाउस नंबर अगर मिल जाता तो उसको भी पहले आप भर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अब जो परिवार के मुखिया हैं, देखिए परिवार के मुखिया पढ़े लिखे हैं, ठीक, तो वे Learner तो हो नहीं सकते, ठीक, और बीटी वे बनना चाह नहीं रहे हैं, उनका लड़का बनना चाह रहा, तो ऐसी स्थिति में परिवार के मुखिया साक्षर हैं, उनको क्या रखेंगे हम, नोन वाले ऑप्शन पर मार्क एज नोन पर रखेंगे, ठीक है। उसके पश्चात उनका एज, मोबाइल नंबर, ये सब चीज़ें भर देंगे और यहाँ पर दिव्यांगजन है अथवा नहीं है इस पर क्लिक कर देंगे। फिर उनका जो आइडेंटिटी कार्ड है वो यहाँ पर क्लिक करने के पश्चात आप आइडेंटिटी कार्ड भी देख लीजिएगा। यहाँ से आप जो है नीचे वोटर आईडी कार्ड या अन्य चीज़ को सेलेक्ट कर लेंगे, उसका आईडी नंबर को यहाँ लिख देंगे, आईडी नंबर आईडी नंबर को लगातार लिखेंगे आप। उसके पश्चात देखिएगा यहाँ पर कैटेगरी का ऑप्शन आ रहा, कैटेगरी में चार ही ऑप्शन साथियों प्रदर्शित हो रहे हैं, एक जनरल, माइनॉरिटी, एससी और एसटी, इसमें ओबीसी का नहीं प्रदर्शित हो रहा। पहले जब ये ऐप था तो इसमें ओबीसी का आ रहा था, जनरल का नहीं आ रहा था। हो सकता मुझे ऐसा लगता है ओबीसी का भी जल्दी इसमें अपडेट हो जाएगा। यदि साथियों नहीं हो पा रहा तो आप जो है मार्गदर्शन अपने यहाँ से ले लीजिएगा कि ओबीसी को भी जनरल में ही काउंट करके यहाँ पर दर्ज कर दें। और उसके बाद अभी जो ऐसा कर सकते हैं, और उसके बाद इसमें जब ओबीसी का ऑप्शन आ जाएगा तो साथियों तब आप संशोधित भी कर सकते हैं, ठीक। इसके पश्चात देखिएगा यहाँ प्रोफेशन का टाइप भर दीजिएगा। प्रोफेशन के टाइप में जो भी आपको इतने सारे ये प्रदर्शित हैं, जो भी लग रहा हो कि भाई वो एग्रीकल्चर हैं या एनी अदर ऑक्यूपेशन, जो भी आप भरना इसमें चाह रहे हैं। इसके पश्चात अब देखिए आपने ये फैमिली के हेड की डिटेल भर ली है। अब उस परिवार में अगर अकेले हेड की डिटेल भरनी होती आपको तो तो यहाँ पर क्लिक करते आप, लेकिन इसके अतिरिक्त आपको क्या है कि इनका जो लड़का है वो वॉलंटियर टीचर बनना चाह रहा, तो ऐड मेंबर पर आप क्लिक करेंगे और ऐड मेंबर पर क्लिक करने के पश्चात साथियों उस मेंबर की, उस लड़के की डिटेल भर देंगे और उस डिटेल भरते समय उसको वॉलंटियर वाले ऑप्शन में उसको रख देंगे, ठीक है, और सेव डाटा कर देंगे, ठीक हो गया। तो एक उदाहरण ये हुआ। अब हम दूसरे परिवार में चलते हैं साथियों। एक परिवार हमें ऐसा मिलता है कि उसमें एक ही व्यक्ति है। कौन व्यक्ति है? एक व्यक्ति, केवल एक व्यक्ति। अब हमने कहा भाई आपका परिवार, बोले साहब हमारा जो है एक ही व्यक्ति हूं मैं अकेला, ठीक है, तो परिवार के मुखिया भी आप होगे। अब देखिए आप बताइए क्या आप साक्षर हैं? तो उन्होंने कहा भाई मैं साक्षर हूं। अब जब वो साक्षर हैं तो उसकी एंट्री, अब एक ही व्यक्ति हैं, हेड है मुखिया, वो साक्षर हैं, तो भाई उनकी एंट्री। अब उनसे आप पूछेंगे क्या आप वॉलंटियर टीचर बनना चाह रहे हैं, वो कहेंगे भाई मैं वॉलंटियर टीचर बनना नहीं चाह रहा, तो भाई उनकी एंट्री मत करिएगा, ठीक है। लेकिन अगर वे अकेले हैं और वे ये चाह रहे हैं कि हाँ मैं वॉलंटियर टीचर बनना चाह रहा हूं, तो देखिएगा उस हेड की एंट्री यहाँ कर दीजिएगा और करने के पश्चात उनको यहाँ पर वॉलंटियर टीचर पर क्लिक करिएगा। उसके बाद ये सब डिटेल भरने के बाद चूंकि वे अकेले हैं तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर ऑप्शन पर आप क्लिक कर दीजिएगा और क्लिक करने के बाद उनकी डिटेल को नीचे से ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं एक तीसरे परिवार में। अब तीसरा एक परिवार हमें मिलता, हमने कहा भाई आपके यहाँ कोई गैर साक्षर है, तो उन्होंने कहा हाँ जी।
हमारी पत्नी है वे गैर साक्षर हैं, ठीक। तो ऐसी स्थिति में परिवार के मुखिया कौन है? तो हमने कहा भाई परिवार के मुखिया यहाँ पर उनके पति जो हैं परिवार के मुखिया हैं, तो यहाँ पर परिवार के मुखिया का हमने नाम लिख दिया। नाम लिखने के बाद यहाँ पर ये सब चीज़ें लिखी और जो परिवार के मुखिया वो कैसे हैं, पढ़े लिखे। तो देखिए परिवार के मुखिया को हमने क्या लिया, नन। तो परिवार के मुखिया को तो हमने नन कर दिया। उसके पश्चात ये डिटेल सब भरी और भरने के बाद यहाँ पर इस ऑप्शन पर हम क्लिक नहीं करेंगे, ठीक, क्योंकि हमें उनकी पत्नी को ऐड करना एज ए Learner. उसके पश्चात यहाँ पर हम ऐड मेंबर पर क्लिक करेंगे और ऐड मेंबर पर क्लिक करने के बाद ये देखिए दो ऑप्शन आएंगे आगे, एक Learner का और एक VT का। तो हम उनकी जो पत्नी है उनको Learner बना करके उनकी डिटेल भर देंगे। Learner मतलब गैर साक्षर, ठीक, ये हम बना करके आगे डिटेल को सेव कर देंगे। ठीक है साथियों, अब चलते हैं तीसरे उदाहरण की ओर चलते हैं। हम एक परिवार में गए और वो परिवार से हमने पता किया आपके यहाँ कोई गैर साक्षर है, तो परिवार में उन्होंने कहा कि हाँ जी गैर साक्षर हैं। कौन है गैर साक्षर, कि कितने व्यक्ति हैं? बोले भाई हमारे परिवार में एक ही व्यक्ति है। कितने व्यक्ति है? एक ही व्यक्ति है, ठीक। तो वो व्यक्ति क्या हो गया, मुखिया। और वो व्यक्ति क्या है कि भाई वो व्यक्ति जो है वो ही गैर साक्षर है। तो ऐसी स्थिति में उनको यहाँ गैर साक्षर दर्ज कर दीजिएगा मुखिया को, और मुखिया को यहाँ गैर यहाँ Learner लिखिएगा। Learner लिखने के बाद डिटेल भरने के बाद यहाँ पर देखिएगा क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर अकेले मुखिया हैं और वही गैर साक्षर हैं, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद साथियों उनको ऐड कर लीजिएगा। ठीक है, अब चलते हैं हम एक तीसरे परिवार में। अब हम तीसरे परिवार में चलते हैं। एक परिवार हमने उनसे पता किया कि आपके यहाँ गैर साक्षर हैं, उन्होंने कहा हाँ हमारे परिवार में गैर साक्षर हैं, हमारा एक जो बेटा है वो गैर साक्षर है। ठीक, तो ऐसी स्थिति में हमने परिवार के मुखिया से पता किया कि भाई आप तो नहीं है, तो उन्होंने कहा बस एक ही व्यक्ति गैर साक्षर है, हमारा जो बेटा। ठीक, तो परिवार के मुखिया की डिटेल भरिएगा और परिवार के मुखिया को यहाँ पर नोन पर रखिएगा। ठीक, हमने परिवार के मुखिया से पूछा कि भाई आप VT बनना चाह रहे हो, तो उन्होंने कहा भाई मेरे पास इतना समय नहीं है। तो ऐसी स्थिति में परिवार के मुखिया को हमने नोन में रख दिया, VT में नहीं रखा। सारी डिटेल हम भरते गए और यहाँ पर देखिएगा ऐड मेंबर पर हमने क्लिक किया। ऐड मेंबर पर क्लिक करने के बाद हमने जो उनका लड़का है, जो Learner बन, जो गैर साक्षर है, उसकी एंट्री हमने बाद में Learner के रूप में नीचे कर दी। ठीक है साथियों, आगे Learner के रूप में कर दी। Learner के रूप में करने के बाद हम ने उनसे पता किया कि आपका कोई दूसरा बच्चा परिवार का ही कोई VT बनना चाहता है, तो देखिएगा तीसरा मेंबर भी हम यहीं पर ऐड कर देंगे, नीचे तीसरा मेंबर ऐड करेंगे। और जो तीसरा मेंबर होगा वो क्या है, उनका लड़का वो VT बनना चाह रहा है, यानी कि वॉलंटियर टीचर बनना चाह रहा है, तो हमने उन तीसरे मेंबर को ऐड किया VT के रूप में। ठीक है, तो इस तरह से साथियों हम यहां पर डिटेल्स को ऐड कर सकते हैं।
साथियों, यदि इंटरनेट नहीं है तो जितनी भी एंट्री आपने सर्वे में यहाँ फीड की हैं वो सारी की सारी एंट्री यहाँ पर देखिएगा नीचे यहाँ पर आएंगी, प्रदर्शित होंगी। आप उन एंट्री पर यहाँ पर क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद जहाँ भी आप इंटरनेट की रेंज में आएंगे वहाँ अपना इंटरनेट आप ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद इन नीचे जो एंट्री होगी इन एंट्री को आप अपलोड बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। जिस जिसका आप सर्वे करते जाएंगे वो सारे के सारे एंट्री, मान लिया जितने भी आपने Learner को ऐड किया तो वो एंट्री यहाँ पर देखिएगा Learner प्रदर्शित होने शुरू हो जाएंगे संख्या, और यहाँ पर VT की संख्या प्रदर्शित होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन जितने भी फैमिली हेड आपने नोन में प्रदर्शित किए हैं वो यहाँ पर प्रदर्शित नहीं होंगे। साथियों, मेरे द्वारा सर्वे में तीन एंट्री ये कर दी गई हैं, दो एंट्री ये Learner के रूप में कर दी गई हैं और एक एंट्री VT के रूप में सर्वे के अंदर एंट्री कर दी गई है। साथियों, आप देख लेते हैं कि जो हमने एंट्री की है उस एंट्री को हम कहाँ पर देखेंगे और किस प्रकार से उसमें यदि कोई त्रुटि हो गई है तो संशोधन कैसे करेंगे। इसके लिए साथियों यहाँ पर एक ऑप्शन दे रखा है मैनेज रिकॉर्ड, इस पर हम क्लिक करते हैं और इस मैनेज रिकॉर्ड में देखिए बहुत सारी हमने एंट्री की है। ये एंट्री मेरे द्वारा पहले ही की जा चुकी थी। अब जो मैंने एंट्री की है, एक तो महिपाल सिंह की एंट्री की है और एक यतेंद्र मोहन जी की एंट्री की है, तो ये एंट्री यहाँ पर प्रदर्शित होंगी। आप इसमें यदि कोई भी त्रुटि हो गई है, कुछ भी आप चेंज करना चाहते हैं तो साथियों यहाँ पर देखिएगा ये जो ड्रॉप डाउन है इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे, उससे भी पहले एक बात बताऊं साथियों, यहाँ पर देखिए महिपाल सिंह ये अकेले व्यक्ति हैं परिवार में, इसलिए इनके नीचे कोई भी मेंबर यहाँ पर प्रदर्शित नहीं हो पा रहा, जबकि जो यतेंद्र मोहन जी हैं इनके परिवार के दो सदस्यों को मैंने यहाँ पर फीड किया है, उनकी एंट्री की है। साथियों ये ध्यान रखें कि परिवार के केवल उसी सदस्य की एंट्री यहाँ पर की जानी है जो या तो Learner है या VT के रूप में रहेगा, ठीक है। इसके पश्चात साथियों यहाँ पर देखेंगे ड्रॉप डाउन पर मैंने क्लिक किया और क्लिक करने के बाद यदि कोई भी इसमें आप बाद में एंट्री में संशोधन करना चाह रहे हैं तो ये जो पेंसिल का आइकन बना हुआ है इस पेंसिल के आइकन पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिएगा यहाँ पर कोई भी चीज़ आप एडिट कर सकते हैं, यहाँ पर हर चीज़ एडिटेबल है, ठीक। तो हर चीज़ को एडिट कर सकते हैं आप इस तरह से, ठीक। और यहाँ पर देखिएगा एक चीज़ और, यदि आप चाहते हैं कि ये जो भूलवश ऐसा हो गया है कि हमने परिवार का एक व्यक्ति ही ऐड कर पाए हैं, आप दूसरे भी मेंबर को ऐड करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर देखिएगा नीचे ऑप्शन आ रहा है ऐड मेंबर, इस पर क्लिक करने के पश्चात आगे जो है ऐड मेंबर आप कर सकते हैं, ठीक है साथियों। अब देख लेते हैं दूसरा हम डिटेल। अभी हमारे यतेंद्र मोहन जी हैं, इनके परिवार में दो सदस्य हैं, तो ये जो दो सदस्य हैं इसमें देखेंगे जो यतेंद्र मोहन जी देखिएगा ये मार्क एज नोन है, ठीक है, ये मार्क एज नोन है। और इसके पश्चात यहाँ पर एक व्यक्ति हैं विनय कुमार, ये जो विनय कुमार हैं ये Learner के रूप में इनको ऐड किया गया है, ठीक है। और इसी जो फैमिली हेड है इसके एक और तीसरे सदस्य हैं, एक फैमिली मेंबर और हमने ऐड किया वंशिका, ये VT के रूप में है। तो देखिए इस परिवार के एक व्यक्ति Learner है और एक व्यक्ति जो वंशिका है वो VT के रूप में ऐड है। यदि आप चाहते इनकी भी किसी डिटेल में संशोधन करना चाहते हैं तो यहाँ से देखिएगा इस पेंसिल वाले आइकन पर आप क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये Learner है तो इनकी डिटेल यहाँ पर पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करें और देखिएगा ये सारी डिटेल आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं, उसका नाम हो या उसका जो भी मार्केज है उसको भी आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है साथियों, इसके पश्चात और अपडेट नीचे से आप कर दीजिएगा। ठीक, एक चीज़ और कि यदि आपको यहाँ संशोधन करते समय नया मेंबर ऐड करना है तो नया मेंबर जो ऐड होगा वो फैमिली हेड के सामने जो ये पेंसिल का बटन है इसी पर जाकर के आप क्लिक करने के बाद कर पाएंगे। तो साथियों हमने देख लिया यहाँ पर ये जो महिपाल सिंह है ये Learner के रूप में हमने ऐड किया है महिपाल सिंह को, और दूसरे जो ये यतेंद्र मोहन के हैं, यतेंद्र मोहन तो नॉन के रूप में है, और जबकि इनका जो लड़का है विनय कुमार ये Learner के रूप में है, और जो वंशिका है वो VT के रूप में है। तो इस प्रकार से साथियों हमने इनको ऐड कर लिया। अब आगे देखते हैं, यदि कोई भी आपको संशोधन करना है तो पेंसिल वाले आइकन से आप संशोधन कर सकते हैं। यहीं पर एक निवेदन करूंगा साथियों कि सर्वे करने से पहले आप एक या दो एंट्री आप स्वतः भी करके देख लीजिएगा। यहाँ पर आप कोई भी परिवार के मुखिया का नाम कुछ भी लिख दीजिएगा और उसकी एंट्री आप करके देख लीजिएगा। ठीक, उसके बाद बाद में वो एंट्री डिलीट तो नहीं हो सकती है, लेकिन क्या है उसमें नाम से लेकर के सब चीज़ें संशोधित हो सकती हैं। तो जब सर्वे क्षेत्र में जाएंगे तब आप यहाँ पर उसमें संशोधन कर लेंगे। ठीक है, एंट्री कोई डिलीट नहीं हो सकती है, ध्यान रखें, केवल क्या हो सकता है, संशोधन यहाँ से हो सकता है। साथियों अब हमें यह भी जानकारी हो गई है कि हमने जो सर्वे में एंट्री की थी उस एंट्री को हम कहां पर देख सकते हैं और किस प्रकार से उसमें संशोधन किसी भी प्रकार का कर सकते हैं। अब देखिएगा इसके बाद एक अंतिम कार्य, जो भी हमने Learner बनाए हैं और जो भी हमने VT बनाए हैं उनको टैग करना होगा। टैग करने के लिए चलते हैं हम टैग वाले टैब में, ये है टैग, इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे साथियों तो यहाँ पर दो प्रदर्शन होने, दो ऑप्शन आ रहे हैं, टैग और एडिट टैग। ठीक, तो देखिएगा टैग पर हम क्लिक करेंगे और टैग पर क्लिक करने के बाद हमने देखा कि जो दो एंट्री हमने की थी, एक महिपाल सिंह थे अकेले उनकी एंट्री की थी, एक यतेंद्र मोहन जी थे उनकी हमने एंट्री की थी। तो वे दोनों दोनों मुखिया यहाँ पर प्रदर्शित होंगे, मुखिया के नाम यहाँ पर प्रदर्शित होंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ड्रॉप डाउन पर आप देखेंगे कि यहाँ पर लिखा रहा महिपाल सिंह कि भाई जो महिपाल सिंह है आप उसकी टैगिंग करना चाह रहे हैं, तो देखिएगा यहाँ पर महिपाल सिंह यतेंद्र जी आ रहे हैं। जैसे ही मैं महिपाल सिंह की टैगिंग कर दूंगा तो यहाँ पर फिर महिपाल सिंह का नाम यहाँ पर मैनेज टैग में प्रदर्शित नहीं होगा। तो चलिए महिपाल सिंह की स्टार्ट करते हैं टैगिंग, स्टार्ट टैगिंग पर क्लिक करते हैं। इसके बाद देखेंगे इस तरह की देखिएगा दो टेबल्स ही यहाँ पर प्रदर्शित हो रही हैं। एक तरफ यहाँ फैमिली मेंबर की डिटेल महिपाल सिंह की आ रही है, क्योंकि हमने कहा था महिपाल सिंह क्या है, Learner. तो देखिए ये महिपाल सिंह यहाँ Learner के रूप में प्रदर्शित हो रहे हैं। और दूसरी तरफ आप देखिएगा यहाँ जो प्रदर्शित होगी टेबल ये वॉलंटियर टीचर की प्रदर्शित होगी। साथियों यहाँ वॉलंटियर टीचर तभी प्रदर्शित होंगे जब आपने वॉलंटियर टीचर की एंट्री कर रखी होगी। ठीक है, और यदि ऐसी स्थिति है कि आपने एक वॉलंटियर टीचर पर अधिकतम आप 10 Learner को ही टैग कर सकते हैं, ठीक। और यदि आपने दो या तीन वॉलंटियर टीचर बना रखे थे और उन्हीं सभी पर जो है दस दस वॉलंटियर टीचर को वॉलंटियर दस दस Learner को उन वॉलंटियर टीचर के साथ आपने ऐड कर दिया है, टैग कर दिया है, तो ऐसी स्थिति में कोई भी यहाँ वॉलंटियर टीचर हो सकता आपका फिर प्रदर्शित ना हो। तो इसलिए यहाँ वॉलंटियर टीचर तभी प्रदर्शित होंगे जब उन वॉलंटियर टीचर पर 10 से कम आपने फैमिली मेंबर को या Learner को जो है आपने टैग कर रखा होगा, ठीक है साथियों। तो देख लीजिएगा यहाँ पर टैग कैसे करना। अब यहाँ पर आपने महिपाल सिंह जो ये ऑप्शन यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि भाई ये जो महिपाल सिंह है इनको किस वॉलंटरी टीचर के साथ आप टैग करना चाह रहे हैं। तो अपनी विद इन फैमिली, इनकी फैमिली में देख लीजिएगा क्या इनकी फैमिली में ही कोई वॉलंटियर टीचर है। तो भाई हमने देखा यहाँ पर क्लिक करके इनकी फैमिली में कोई भी वॉलंटियर टीचर नहीं है, तो भाई इनकी फैमिली के साथ तो इनको नहीं कर सकते आप टैग। ऐसी स्थिति में देखिएगा इनके आस पड़ोस में है क्या कोई, तो आस पड़ोस में तीन फैमिली ऐसी यहाँ मिल रही हैं। एक तो हेड वाई, ये वाला व्यक्ति मिल रहा देखिएगा, ये हमने एंट्री कर रखी थी। एक ये हेड जेड वाला व्यक्ति मिल रहा है, इसकी एंट्री हमने यहाँ पर कर रखी थी, ये भी वॉलंटियर टीचर मिल रहा, तो देखिएगा। और एक तीसरा हमने अभी यतेंद्र मोहन जी की ओर एंट्री करी थी, इनकी जो बिटिया थी वंशिका, उसकी एंट्री हमने की थी। तो देखिएगा तीन बीटी मिल रहे हैं आपको यहाँ। तो अब आप देखिएगा आप इस के के ये वाला जो है इसके साथ टैग करना चाह रहे हैं, इस वाले के साथ टैग करना चाह रहे हैं, या इस व्यक्ति के साथ टैग करना चाह रहे हैं, इन तीनों में से कौन व्यक्ति इन महिपाल सिंह को पढ़ाएगा, ठीक, साक्षर बनाएगा। तो हमने कहा भाई ये जो वंशिका है ये इसके बिल्कुल पास की है, ये इसको साक्षर बनाने का काम करेगी। तो हम क्या करेंगे, वंशिका वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और नीचे जो टैग वाला हमारा ऑप्शन है इस टैग पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही टैग पर क्लिक करेंगे इस तरह का एक मैसेज प्रदर्शित होगा, ये टैग हो जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिएगा जो ये टैग में संख्या थी वो एक संख्या यहाँ से उठ करके देखिएगा इधर की तरफ आ गई है, ठीक है। और जो हमारे पास जो वॉलंटियर टीचर थे वो वॉलंटियर टीचर एक ही थे हमारे, वो भी यहाँ पर देखिएगा आप संख्या यहाँ पर जीरो प्रदर्शित होने लगी है। अब पुनः हम टैग में जाएंगे, टैग में जाने के बाद फिर टैग में जाएंगे। अब हम देखेंगे एक दूसरे व्यक्ति हमारे कौन थे, वो थे यतेंद्र मोहन जी का परिवार। अब देखिएगा यहाँ पर महिपाल सिंह का परिवार नहीं आ रहा है क्योंकि उनको टैग कर दिया गया। अब यहाँ देखेंगे यतेंद्र जी का परिवार, इसको हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम स्टार्ट टैगिंग करेंगे। जो यतेंद्र सिंह थे, यतेंद्र मोहन जी, यतेंद्र मोहन जी खुद पढ़े लिखे थे तो इसलिए उनकी एंट्री यहाँ नहीं आ रही, बल्कि उनका जो लड़का था विनय कुमार, उसका नाम यहाँ पर प्रदर्शित हो रहा। क्यों? क्योंकि विनय कुमार Learner के रूप में है। अब इस विनय कुमार को यहाँ पर हम क्लिक करेंगे, अब देखेंगे विनय कुमार को आप विद इन फैमिली यतेंद्र मोहन जी की फैमिली में ही आप कोई VT है उसको चेक कर ले। तो देखा हमने भाई फैमिली में हमने क्लिक किया तो यहाँ हमने पाया कि यतेंद्र मोहन जी की फैमिली में जो वंशिका थी वो VT थी। तो हम कोशिश क्या करेंगे कि उसी फैमिली में यदि मिल जाता है कोई VT तो उसी के साथ हम टैग करने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो साथियों हम क्या करेंगे, यहीं पर टैग कर देंगे, अन्य जो हमारे नीचे इनमें टैग करने की आवश्यकता नहीं है। तो हमने वंशिका के साथ विनय कुमार को टैग किया और नीचे ऑप्शन टैग पर क्लिक कर देंगे। इस प्रकार से ये भी साथियों टैग हो जाता है, ठीक। अब आप देखेंगे यहाँ पर संख्या जीरो हो गई है और यहाँ भी देखिए अनटैग्ड में संख्या जीरो प्रदर्शित हो गई है, ठीक है साथियों। इस प्रकार से ये जो टैग करने का कार्य हम कर लेंगे। एक बात और, टैग के सामने एक दूसरा ऑप्शन है एडिट टैग। एक चीज कहूंगा, किसी को यदि आपने टैग कर दिया है तो आप उसे अनटैग नहीं कर सकते हैं, उसे हटा नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ उसमें संशोधित कर सकते हैं। संशोधित के लिए आप एडिट टैग में क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिएगा सूची प्रदर्शित नहीं होगी, बल्कि यहाँ पर आपको चेक करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर सर्च किया हमने Vinay, V I N A Y, Vinay, और यहाँ पर देखिएगा सर्च सर्च करेंगे तो जो विनय है यहाँ पर प्रदर्शित हो गया विनय कुमार, ठीक। अब इसमें आप एडिट कर सकते हैं। क्या एडिट कर सकते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे और एडिट ये कर सकते हैं कि आपने जो टैग किया था विनय कुमार को, आपने वंशिका के साथ टैग किया था, ध्यान है, देखिएगा यहाँ वंशिका के साथ टैग कर रखा आपने, तो और ऐसा लगता कि भाई ये गलत टैग हो गया है, तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर आप, आप किसके साथ करना चाह रहे हैं, आप करना चाह रहे हैं एक्स, ये जो वाई और यहाँ पर देखिएगा ये जो के के है इस वाले के साथ में करना चाह रहे हैं, ठीक। तो ऐसी स्थिति में आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे बस, और क्लिक करने के बाद ऊपर देखेंगे बंसिका है, यहाँ से ये ऑप्शन गायब हो चुका है और नीचे आप टैग कर देंगे, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ नीचे टैग करेंगे, इस टैग पर क्लियर करते ही एडिट हो जाएगा, ठीक है साथियों। तो इस प्रकार से हम टैग को एडिट कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें इस ऐप में जो भी एंट्री आप कर देंगे उस एंट्री को आप डिलीट नहीं कर सकते हैं, केवल आप संशोधित कर सकते हैं। एक साथियों और मेरा निवेदन है कि इस ऐप में जब आप काम करेंगे तो पहले एक दो एंट्री आप खुद करके देख लीजिएगा, चाहे वो एक डेमो के रूप में एंट्री कर लीजिएगा, उनमें बाद में संशोधन करके आप डाटा फीड कर लेंगे। इसके साथ ही साथियों देखेंगे कि मैनेज प्रोफाइल का एक ऑप्शन और है इसमें, इस मैनेज प्रोफाइल पर हम जाएंगे। इस मैनेज प्रोफाइल में आपकी जितनी भी डिटेल्स हैं स्कूल की यहाँ पर लिखी हुई हैं, इनको चेक किया आपने। यदि आप चाह रहे हैं कि आपका मोबाइल नंबर, आप अपना मोबाइल नंबर बदलना चाहते हैं तो ऐसी स्थिति में पेंसिल का आइकन है, इस पेंसिल के आइकन पर आप क्लिक करिएगा और क्लिक करने के बाद देखिएगा इस तरह से आएगा। यहाँ पर यहाँ अपना सही नंबर लिख लेंगे। देखिए ये नंबर मेरा लिखा हुआ, आप अपना यहाँ पर सही नंबर लिखिएगा और सही नंबर लिखने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करने के बाद उस सही वाले नंबर पर एक ओटीपी प्रेषित हो जाएगा और आपका मोबाइल नंबर चेंज हो जाएगा। इसी प्रकार से आप यहाँ पर जो ईमेल आईडी है, ईमेल आईडी भी यदि संशोधित करना चाहते हैं तो आप ईमेल आईडी भी यहाँ से संशोधित कर सकते हैं। तो साथियों ये थे इस ऐप के सभी ऑप्शन। इस प्रकार से हमारे जो सर्वेयर हैं, हमारे जो शिक्षक साथी हैं, उनको इस ऐप में सर्वे के माध्यम से एंट्री VT और Learner की कर देनी है, उन्हें आपस में टैग कर देना है और ये कार्य इनका समाप्त हो जाएगा। जो हमारे VT होंगे वे बाद में उन Learner को साक्षर करने का कार्य करते रहेंगे। साथियों एक निवेदन और है, अधिक परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, तनाव लेने की अधिक आवश्यकता नहीं है। अभी काम प्रारंभ हुआ है, ऐसा नहीं है कि एक दिन, दो दिन या चार दिन में ही हमें इस काम को समाप्त करना है। सबसे पहले आप सर्वेयर तक का काम कर लीजिएगा और उसके पश्चात जब सर्वे होगा तो जैसे ही आपको समय मिलता है, एक दिन का, दो दिन का, जितने दिन में ये संभव हो सके उतने दिन में आप समाप्त कर लीजिएगा। हो सकता है दस दिन लग जाए, हो सकता है एक महीने भी लग जाए, ठीक है। अधिक तनाव लेने की आवश्यकता नहीं है। बड़े से बड़े कठिन काम को आपने साथियों आसान कर दिया है। हाँ, जानकारी पूरी रखिएगा। यदि साथियों इस ऐप पर काम करते समय किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या आ रही है या इस NILP कार्यक्रम के संबंध में जो भी आपको जानकारी चाहिए, आप साथियों कमेंट बॉक्स में लिख दें, मैं अपना पूरा प्रयास करूंगा उस समस्या का समाधान करने का। और यदि फिर भी समस्या रही तो हम और आप मिलकर के उस समस्या का समाधान करने का प्रयास करेंगे। एक निवेदन और है साथियों, हमारे चैनल पर PFMS से संबंधित 19 वीडियो बनाई गई हैं। इसके साथ ही ट्रेनिंग से संबंधित वीडियो हैं, इसके साथ ही यू डायस कार्य से संबंधित हैं, CWSN से संबंधित और SHARDA APP से संबंधित हमारे परिषदीय विद्यालयों में जो जो काम हो रहे हैं उससे संबंधित वीडियो बना करके इस पर प्रेषित की जाती। बस एक निवेदन आपसे है कि आप इन वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा ताकि अन्य शिक्षक साथियों तक पहुंच भी पाएँ, और मैं भी प्रयास करूं कि आपके इस किए गए उत्साहवर्धन के द्वारा अच्छी से अच्छी वीडियो बना करके आपको प्रेषित कर पाऊँ।